आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना Pan card कैसे खुद से भी बना सकते हैं, और आपको तो पता ही होगा कि Pan card आपके लिए कितना ज़रूरी है। इसके लिए आप Pan card को एमपी ऑनलाइन की शॉप से बनवाते हैं, पर इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप अपना Pan card खुद से ही अप्लाई कर सकते हैं। इससे पहले चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक कर देना। चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि आप सब जानते ही होंगे कि आजकल Pan card की कितनी ज़रूरत होती है। हर सरकारी गैर सरकारी कार्य में Pan card की आवश्यकता होती है। यदि आप कहीं पर भी दो लाख तक रुपए की खरीदारी करते हैं तो आपको अपना Pan card दिखाना होता है। जब आप जॉब के लिए जाते हैं, बैंक में खाता खोलने के लिए, घर या ज़मीन खरीदने के लिए, तो तब भी आपको अपना Pan card दिखाना होगा और साथ ही आधार कार्ड के साथ Pan card जोड़ना आदि लेन देन के मामले में Pan card की आवश्यकता होती है। यदि आपने अभी Pan card नहीं बनाया है तो आप जल्द ही अपना Pan card बना ले। अगर आप भी अपना Pan card बनाना चाहते हैं तो आप मेरे द्वारा बताई गई प्रोसेस के माध्यम से आप अपना Pan card खुद से ही बना सकते हैं। मैं आपको अपने मोबाइल से Pan card बनाने की दो तरीके बताऊंगा, लेकिन उससे पहले Pan card अप्लाई करने लिए आपके पास कुछ ज़रूरी डॉक्यूमेंट होना आवश्यक है, जैसे मूल निवास, voter ID, email, Aadhaar card, bank account, passport size दो फोटो। अगर आप इंडिया के एड्रेस पर चाहते हैं तो शुल्क के रूप में आपसे तिरानवे रुपये का डिमांड ड्राफ्ट लिया जाएगा और इंडिया के बाहर के लिए लगभग आठ सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट लिया जाएगा। शुल्क आप अपने डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड से भी पे कर सकते हैं। ये तो हुई जरूरी डॉक्यूमेंट। अब जानते हैं ऑफलाइन आप कैसे आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहले आप या तो फॉर्म को डाउनलोड कर लें या फॉर्म को सेव करके आप उसी समय फॉर्म का प्रिंट भी निकाल सकते हैं। उसके बाद आपको अपनी दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो की आवश्यकता होगी। आपको फ़ोटो का सत्यापन करना होगा और इसमें साइन करना होगा। उसके बाद आपको फॉर्म में सभी जरूरी जानकारी सही सही भरनी होगी और आप जितने भी दस्तावेज संलग्न करेंगे आपको उनको सत्यापित करने के लिए उन पर भी अपने हस्ताक्षर करने होंगे। आवेदन फॉर्म भरने के बाद आप अपने शहर के इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में ये फॉर्म जमा कर दें। अब विभाग द्वारा सारे दस्तावेज सत्यापित किए जाएंगे और आवेदन फॉर्म की जांच की जाएगी। उसके बाद आपका Pan card आपके दिए हुए पते पर Pan card पहुंच दिया जाएगा। इसी तरह अगर आपको आधार कार्ड ऑनलाइन बनवाना हो तो मैंने आपको वीडियो दे दिया है, लिंक ऊपर आई बटन में है। अब जानते हैं Pan card को आप ऑनलाइन कैसे बना सकते हैं।
सबसे पहले उम्मीदवार आयकर विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएं। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने गूगल पर Nsdl सर्च किया और सबसे पहले नंबर की साइट को ओपन करना है।
उसके बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा जिसमें आपको अप्लाई करने के लिए अपनी सारी डिटेल्स डालनी होगी। इसके बाद आपके द्वारा दी गई ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर आपका टोकन नंबर आ जाएगा। उस टोकन नंबर से आप नेक्स्ट बार कभी भी अपनी आईडी ओपन कर सकते हैं।
नेक्स्ट बटन पर क्लिक करके आपको अपने आधार से संबंधित जानकारी फिल करनी होगी और नेक्स्ट बटन प्रेस करना होगा। आगे आपको अपनी personal details, contact details fill करके सबमिट करना होगा। नेक्स्ट और कोड डालना होगा जिसे आप अपनी कंट्री और स्टेट चूज करके निकाल सकते हैं। नेक्स्ट बटन पर क्लिक करके आप अपने डॉक्यूमेंट स्कैन कर अपलोड करें और फीस का भुगतान करके अपना Pan card को अपने दिए गए एड्रेस में बुला सकते हैं। इस तरह आप अपना Pan card घर से ही अप्लाई करके बनावा सकते हैं। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं नए वीडियो पे एक नए कंटेंट के साथ। जब तक के लिए जय हिंद।